तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम डीटेल्स में बात करने वाले हैं कि क्या हमें 2024 में हॉंड़ की एस्पी 125 पर्चेस करनी चाहिए यह अभी कंपेडिशन में जो अधर बाइक लॉंच हो रही है उन्हें चेक आउट करना चाहिए तो शली डीटेल्स में हम बात करते ह है वन लैक एट थाउजन रुपीज के इसका फ्रेंट्स यहां पर डिस ब्रेक वाला मॉडल जो कि इसका टॉप मॉडल है और डिस ब्रेक के साथ में यहां बाइक आपको मिलती है अब देख लिए आप इसका इसका डिस ब्रेक मिलेगा अगर करेंट लिए इसके फीचर की करते हैं तो कंपनी यहां पर करती है LED लाइट जो की complete LED लाइट्स है इसका जो फ्रेंट्स नाइट में तो है वो काफी अच्छा है मतलब बेस्टीन आप सेग्मेंट बोल सकते हैं क्योंकि इसका लाइट्स काफी टाइम से मतलब काफी अच्छा performance डिलेवर कर रहा है कहीं ब आपको मिलता है 80 by 100 का टायर जो कि यहां पर 18 इंचे के लाइट पर मौंट है और यहां पर जो आपको डिजाइन मिलता है फ्रेंड में कंपनी ऑफर करती है टेलिस्कोपिक फोक्स जो कि आता है रिफ्लेक्टर के साथ में और यहां से आप इसका जो लुक्स है वो देख पा फजो तो आपरis पर अच्छी प्रवाइटा है फिर्वाइड पर काफी इसल messenger करता है सिटा प्रवाइड करता है लाइग से जिटारले जो आपको पता चलते रहता है जिससे कि आपaltungनिस्पीडव मिलें यह कंपनी प्रवाइड करती है इंजन किल सुष इलेक्रिक स्टार्ट और यह नॉर्मल स्टार्ट नहीं है यह आता है सालेंड स्टार्ट फीचर के साथ में जो कि यहां पर काफी अच्छा है और ज्यादा तर फ्रेंड्स आपको हाई-end यह यह पर देख सकते हैं वन डाउन फॉर अपको मिलता है इस बाइक का जो माइलेज है वह फ्रेंड्स आपको आपको देखने को मिलता है 65 के अप्रॉक्स में जो कि काफी अच्छा है मतलब अगर आप मिक्स कंडिशन्स में चलाते हैं हाई-वे-प्लस-City में तो आपको आर है वह भी काफी कम है 116 केजिस का इस बाइक का जो टॉप स्पीड है वह आप 100 के अप्रॉक्स का मिलता है और यहां पर कंपनी आपको टैंक प्रॉइट कर रही है वह काफी बड़ा है 11.2 लिटर्स का टैंक है तो काफी अच्छा रेंज हो जाता है मतलब अगर आप देखते है यह बाइक आती है सीवी एस के साथ में कॉम्भी ब्रेकिंग सिस्टम आप देख पा रहे होंगे यहां पे फ्रेंड्स आपको दो वाइर्स दिखेगी तो इससे बनी फीडियो होता है कि टायर वगर जो स्किट करने का चांसे वह काफी कम हो जाता है यहां पर आपको मिलत है तो 790 mm के एप्रॉक्स का सीट है तो अगर आपकी हाइड यहां पर फाइट फाइट फाइव इंच के भी एप्रॉक्स में तो इसलिए आप इस बाइक को यहां पर मैनेज कर सकते हैं क्योंकि बाइक काफी लाइट वेटेड है तो सीट हाइड भी थोड़ा कम है चलाने मे काफी कमफटेबल यह रहती है बाकी अगर हम बात करते हैं फ्रेंट्स के यहां पर वील बेस के बारे में तो टूफ हंड़ेड एटी फाइव एमेम का यहां पर आपको वील बेस देखने को मिलता है ओवर ओल में जो इसकी हाइट है वह है एलेवन हंड़ेड एंड थ्री ए अब हम बात करते हैं कि 2024 में आपको इस बाइक के साथ जाना चाहिए या फिर नहीं तो मेरे हिसाब से फ्रेंट्स बाइक जो अभी काफी वेल्यू फॉर मनी है यहां पर ऑप्चन है क्योंकि बाइक आता है काफी यहां पर मतलब बोल सकते हैं कि एक कम्यूटर प्लस यहां थोड़ा स्पोड़ी लुक के साथ में मतलब यह ऐसी डिजाइन में है कि आप इसे खुद भी चला सकते हैं प्लस अगर आपके फैमिली में कोई भी है तो वह भी चला सकते हैं फादर वगरा चाचा वगरा कोई भी मतलब ऐसा नहीं है कि उन्हें कमफोर्ट नहीं फीलोगा भाई कि काफी कंफरेबल है जहाँ है ह्टल बार का सेट अप इस तरह से रखा गया है कि मतलब आप कंफरेवली जब बैथते हैं तो इस ताइम पे आप यहां पर राइड कर पाएंगे वह यहां पे काफिछ प्लस पॉर्प बनता है काफी वाइक सी होती है कि आप पर्शस क कर लेते हैं उसके बाद आप खुदी चला पाते हैं आपके फैमिली में कोई उसे यूज नहीं कर पाता वह ऐसा इस बाइक के साथ में नहीं है देखने में भी अच्छी लगती है रोड प्रेसंट भी अच्छा है प्लस यह फ्रेंड्स कोई भी यूज भी कर सकेगा साथ के सा मैलेज भी ऐसा है कि आप यहां पर मतलब मैलेज के टिंसन आपको लेने की ज़रौत नहीं है साथ से पैसे तक का मैलेज तो खैर नोडाउड यहां पर बाइक से मिली जाता है जितने भी लोग यहां पर जरूर चामेंट करें कि उनकी वाइक क्या मैलेज यहां पर ऑफर कर काफी है तो मैलेज के मामले में यहां पर काफी अच्छी स्टाइंड करती है साथ के साथ वाइडर टायर आने के बाद यहां पर जो गरिप वी काफी बढ़ गया है पहले लोगों को इस बात को सुना और यहां पर ध्यान देते हुए वे इस आपको प्रवाइड कर दिये त तो Bluetooth friends अभी फिलाल में आपको नहीं मिलता बाकि डिस्प्ले की जो यहाँ पे क्वैलिटी है वो काफी अच्छी है यहाँ पे सारा जो बेसिक फीचर से वह आपको मिल जाता है जैसे कि friends यहाँ पे आपको गिर पुश्णिंग इंडिकेटर वगर ऐसाब कंपनी प्रोवाइड कर देती है और Bluetooth connectivity की मतलब day to day मतलब कम्यूटिंग में वैसी कोई बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं होती है अगर आप देखते हैं तो Bluetooth को छोड़कर बाकि आलमुस्ट यहाँ पे बाइक में आपको सभी कुछ देखने को मिल जाता है तो आप हमें कमेंट करके जरूर से बता आपको यहां पर फ्रेंट्स वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं और अगर हम कुछ पॉइंट्स यहां पर भूल गए हो तो वह भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आम सत्यम गुपता अगरण तक कि उए आपसे लिएыми साइनिगे लिए